नमस्कार दोस्तों, tricky guru amit gupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आ गया हूं यूपी पुलिस परीक्षा को ध्यान में रखते हुए कैलेंडर के अंतर्गत क्लास नाइन लेकर। इसमें आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे नई तरीके के एकदम प्रश्न को, जिसमें रिपीट माह के बारे में पूछा जाता है, यानी कि जनवरी एक जनवरी को जो दिन है, जो भी दिन है, सोमवार मंगलवार, वो किस महीने के प्रथम दिन के समान होगा। यानी कि एक जनवरी को सोमवार है तो अब क्या एक मार्च को सोमवार होगा या एक अप्रैल को सोमवार होगा, यानी कि जो भी माह का प्रथम दिन है वो अगले किस माह के प्रथम दिन के समान होगा, ऐसा प्रश्न कभी-कभी पूछा जाता है। तो छात्र अगर इस तरह के प्रश्नों से रूबरू नहीं होंगे तो ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने में उन्हें अपेक्षाकृत ज्यादा समय लग सकता है, अगर परंपरागत तरीके से वो लगाएं। तो चलिए देर न करते हुए हम लोग देखते हैं इसमें क्या ट्रिक अपनाया गया है। तो अगर आप मेरे वीडियो रेगुलर देखते हैं तो आपको पता होगा कि मैंने माह का कोड और सदी का कोड रटाया था, तो इसमें आपको सिर्फ माह का कोड, वही वाला कोड आपको इसमें भी काम आएगा अगर आप मेरे वीडियो रेगुलर देखते हैं तो, जिसमें मैंने बताया था जीरो तैंतीस और लास्ट में जीरो पैंतीस, फिर छह सौ चौदह, छह सौ पच्चीस, और ये क्रमशः कोड है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर का। बस इसमें अंतर यही है कि जब लीप वर्ष रहे, लीप वर्ष रहे और जनवरी फरवरी जब रहे तो जनवरी की फरवरी के कोड में क्या हो जाता है, तो माइनस एक हम लोग कर देते हैं। तो अब यहाँ पे जनवरी के कोड में यानी जीरो है, जनवरी फरवरी के ही बस कोड में अंतर आता है, इतना याद रखिएगा, बाकी सब समान है। साधारण वर्ष हो या लीप हो, बाकी कोड समान है, सिर्फ जनवरी और फरवरी का लीप वर्ष है तभी माइनस एक करते हैं। तो बस इतना ही याद रखिएगा, सिर्फ दो कोड आपको नया तरीके से सोचना पड़ेगा जिसमें कि हमें बस माइनस एक करना होता है। तो जीरो में से माइनस एक कैसे करेंगे, तो मैंने आपको बार बार बताया कि कैलेंडर के प्रश्नों में जीरो लिखिए या सात लिखिए, एक ही बात है। क्यों? क्योंकि जब सात दिन आएगा तो आप फिर सात से भाग देंगे तो सात के सात शेषफल जीरो आ जाता है। तो आप कैलेंडर के प्रश्नों में सात कहिए या जीरो कहिए, एक ही बात होता है। अगर जीरो को हम लोग सात मान लें, क्योंकि कैलेंडर में जीरो कहिए या सात कहिए एक ही बात होता है, तो सात में से जब एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, छह। तो आप रट लीजिएगा, जनवरी और फरवरी में अगर लीप वर्ष की बात है तो माइनस एक करना होता है, तो जीरो को अगर सात मान लें तो सात में से एक घटाएंगे तो अगर लीप वर्ष की बात रहेगी तो क्या हो जाएगा, बस एक ही अंतर आएगा कि जीरो की जगह पे यानी कि जनवरी का कोड जीरो की जगह पे छह हो जाएगा, और तीन में से एक निकालना तो आसान है, तो तीन में से एक निकालेंगे तो हमारा कोड हो जाएगा दो। यानी कि जनवरी और फरवरी के लीप वर्ष के कोड में ही बस अंतर आएगा। यानी साधारण वर्ष है तो जनवरी का कोड जीरो, लेकिन लीप वर्ष है तो छह, फरवरी का कोड तीन है तो यानी कि दो हो जाएगा। तो बस आपको इतना ही याद रखना है, यही वाला अंक याद करना, जीरो तैंतीस, लास्ट में जीरो पैंतीस, बीच में छह सौ चौदह, छह सौ पच्चीस, यानी जीरो तीन तीन, छह एक चार, छह दो पांच, जीरो तीन पांच। बस लीप वर्ष है तो बस ये याद रखिएगा जनवरी फरवरी में से एक घटा देना है, तो आप आराम से एक घटा देंगे जीरो में से तो छह हो जाएगा, तीन में से घटा देंगे तो दो हो जाएगा।
बाकी सब कुछ कि क्या कोड है, तो समान कोड है तो समान प्रथम दिन भी होगा। यानी कि अगर जिस महीने का कोड समान है तो उस महीने का प्रथम दिन भी समान ही होगा। फिर से मैं बोल रहा हूं, समान कोड यानी कि तीन कोड है फरवरी का और मार्च का भी कोड तीन है, तो दोनों के प्रथम दिन समान होंगे। इसी तरह से छह कोड अप्रैल का है और छह कोड जुलाई का भी है, तो एक अप्रैल को जो दिन होगा वही दिन एक जुलाई को भी होगा। इसी तरीके से हम लोग कहें कि देखिए यहां पर तीन कोड फरवरी का है और तीन कोड मार्च का भी है और तीन कोड नवंबर का भी है। यानी कि एक फरवरी को जो भी दिन होगा, यानी कि मंगलवार होगा एक फरवरी को, तो एक मार्च को भी मंगलवार होगा, एक नवंबर को भी मंगलवार होगा। उम्मीद करता हूं आप मेरी बातों को समझ रहे होंगे। तो अब हम लोगों ने साधारण वर्ष का कोड लिख दिया। अब हम लोग देखते हैं क्या जनवरी और फरवरी का कोड समान है, तो जनवरी का कोड है जीरो, फरवरी का कोड है तीन, तो अलग कोड है तो समान दिन हो ही नहीं सकता है, क्योंकि आपने अभी ट्रिक में यहां पे देखा है कि जब समान कोड होगा तभी समान प्रथम दिन हो सकते हैं। तो जनवरी फरवरी का कोड ही समान नहीं तो समान दिन भी नहीं होगा। और अप्रैल भी लिखा है तो अप्रैल का भी नहीं है कुछ। अब फरवरी मार्च और नवंबर, तो फरवरी यानी कि क्रमशः ये मैंने लिखा है जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, ये आप समझ ही रहे होंगे। तो फरवरी का कोड तीन है, सही है, मार्च का कोड भी तीन है तो समान होगा ही। और नवंबर, तो नवंबर यानी कि देखते हैं क्रमशः जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर। तो फरवरी मार्च और नवंबर का कोड समान है तो फरवरी मार्च और नवंबर के प्रथम दिन भी समान होंगे। यानी कि एक फरवरी को अगर बुधवार है तो एक मार्च को भी बुधवार होगा, एक नवंबर को भी बुधवार होगा। अगर एक फरवरी को शनिवार है तो एक मार्च को भी शनिवार होगा, एक नवंबर को भी शनिवार होगा। अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो तो आप अपने मोबाइल के कैलेंडर में देख लीजिएगा इस बात को। एक इस बात को अगर आप चेक करेंगे तो आपको हमेशा एक ट्रिक भी याद रह जाएगा। मैंने इसमें कई प्रश्न लिए ताकि आपको कभी ना कभी बातें समझ में आ जाए। अब यहां पे लिखा है किसी साधारण वर्ष, यानी साधारण वर्ष की फिर बात है, अप्रैल का प्रथम दिन किस महीने के प्रथम दिन के समान होगा। तो सबसे पहले आप पे कोड लिखेंगे जीरो तीन तीन छह एक चार छह दो पांच जीरो तीन पांच। अब अप्रैल की बात कर रहा है, यानी जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल क्रमशः है, लिखने की जरूरत नहीं, समय लगेगा ऊपर की जनवरी फरवरी भी लिखे तो समय लगेगा, क्रमशः है तो आप ऐसे चेक कर लीजिएगा। अप्रैल का कोड छह है, तो अब जिस भी महीने का कोड छह होगा तो उन दोनों महीनों के प्रथम दिन समान होंगे। तो छह किसका कोड है, तो इसका है, तो इसको चेक कर लीजिए कौन सा महीना है, तो जनवरी फरवरी मार्च, ये है आपका अप्रैल, तो जो कि प्रश्न पूछ ही रहा है, तो अप्रैल के बाद मई जून जुलाई, यानी कि जुलाई का कोड भी छह है और अप्रैल का भी कोड छह है, यानी कि जुलाई और अप्रैल, यानी जुलाई अप्रैल के समान किसका कोड होगा, तो जुलाई का होगा, यानी हमारा आंसर हो जाएगा सी।
जुलाई। अगला प्रश्न देख लेते हैं। फिर कह रहा किसी साधारण वर्ष में सितंबर का प्रथम दिन किस महीने के प्रथम धन लिखा है, लेकिन आप इसे दिन समझ लिए प्रथम दिन के समान होगा सितंबर। तो फिर से हम लोग पूरा लिखने की जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूं, आप रट भी सकते हो, उंगलियों पर मैंने बताया है। जीरो तीन तीन छह एक चार छह दो पांच जीरो तीन पांच। चूंकि साधारण वर्ष है इसलिए जनवरी फरवरी के कोड बदलने की जरूरत नहीं है। किसकी बात करें? सितंबर की। जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, यानी इसका कोड पांच है तो जिसका कोड पांच होगा वही सितंबर का प्रथम दिन के समान होगा। तो दिसंबर का कोड पांच है और कोई नहीं है, यानी कि सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, यानी सितंबर का जो पहला दिन होगा वही दिसंबर का भी पहला दिन होगा। अगर आपको विश्वास ना हो तो अपने मोबाइल के कैलेंडर में चेक कर लीजिए, यानी हमारा आंसर हो जाएगा डी दिसंबर। देख लीजिए दिसंबर। अगर आपको चेक करने का एक और तरीका है, मैं आपको दिखा दे रहा हूं। मान लेते हैं एक सितंबर को, सितंबर का प्रथम दिन किस महीने के प्रथम दिन के समान होगा, तो एक सितंबर को हम लोग मान लेते हैं, मान के चलते हैं, जैसे आप लोग एक मानते हैं उसी तरह से कैलेंडर में हम मान लेते हैं एक सितंबर को मान लीजिए कि सोमवार हो। इससे पहले मैंने पढ़ाया है, बताया है कि माह में बचे दिन बटा में सात, तो सितंबर से अगर हम लोग चेक करें कि दिसंबर क्या सही है, तो सितंबर के बाद यहां पे लिख देते हैं हम लोग दिसंबर। तो एक दिसंबर का पता करना हम लोग को कि एक सितंबर को सोमवार है तो क्या एक दिसंबर को भी सोमवार ही आ रहा है या नहीं, या झूठ मूठ का हम लोग लगा रहे हैं। तो सितंबर और दिसंबर के बीच में कितने माह है, तो सितंबर के बाद अक्टूबर, उसके बाद नवंबर और उसके बाद दिसंबर आ ही जाएगा। तो माह में बचे दिन बटा में सात वाले ट्रिक से हम लोग देखें तो सितंबर में कितने दिन बचे हैं, तो सितंबर होता है तीस का महीना, तो तीस में तो एक दिन बीत ही चुका है, तो यानी यहां पे लिखेंगे लिखेंगे उनतीस। और अक्टूबर कितने का होता है तो इस पे आप चेक कर सकते हैं, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर, ऊंचे पर आया यानी इकतीस का महीना। फिर नवंबर तीस का महीना, दिसंबर इकतीस का महीना होता है, लेकिन गणना एक ही तारीख तक हमको चाहिए तो एक लिख दिया हमने। अब सबके बटे में सात होता है तो सात चौक अट्ठाईस, सबके बटे में सात होता है, तो या तो सबको जोड़ के सात से कटा के चेक करिए भाग देके, या सबको छोटा कर लीजिए, सात चौक अट्ठाईस शेषफल एक, सात चौक अट्ठाईस शेषफल तीन। जब भी इकतीस लिखा रहा है तो आपको डायरेक्ट तीन लिख देना चाहिए, जब भी तीस लिखने का मन करे तुरंत दो लिख देना चाहिए। अब ये एक छोटा है ही, तो एक और तीन चार और दो छह और एक सात, तो सात आया, यानी कि सोमवार में सात दिन जोड़ेंगे तो फिर से सोमवार, यानी कि एक दिसंबर को सोमवार आ जाएगा, क्योंकि किसी भी दिन में सात दिन जोड़ने पर वही दिन आता है। यानी इससे प्रूफ हो गया कि एक सितंबर को सोमवार है तो एक दिसंबर को भी सोमवार होगा, एक सितंबर को मंगलवार है तो एक दिसंबर को भी मंगलवार होगा, यानी कि जो भी दिन एक सितंबर को होगा वही दिन एक दिसंबर को आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, किसी लीप वर्ष में, अब यहां पर लीप वर्ष की बात है, किसी लीप वर्ष में जनवरी माह का प्रथम दिन किस महीने के प्रथम दिन के समान होगा? तो हम लोग सबसे पहले जो कोड हमने याद किया वही लिखते हैं, जीरो तीन तीन छह एक चार छह दो पांच जीरो तीन पांच। लेकिन आपको यहाँ पे लीप वर्ष है तो आपको पता ही है कि जीरो में से एक घटा देना है, क्योंकि पीछे कोड में आपने देखा था माइनस एक कर देते हैं जनवरी फरवरी के कोड में लीप वर्ष में। तो जीरो का मतलब सात, सात में से एक घटाएंगे तो ये हो जाएगा छह, और तीन में से एक घटाएंगे तो हो जाएगा दो। बस जनवरी फरवरी का कोड बदलना है, बाकी कोड वैसे ही रहेगा। अब हम लोग चेक करते हैं जनवरी। जनवरी में क्या है, छह है, तो छह अब जिस महीने का कोड होगा उसी के दिन ये प्रथम दिन समान होगा। तो ये छह है और कहीं ये भी छह है और नहीं है। तो अब चेक कर लेते हैं जनवरी का तो यही है, तो जनवरी का प्रथम दिन किसके समान होगा? तो जनवरी के बाद ये फरवरी, मार्च, अप्रैल, यानी अप्रैल के समान होगा। अप्रैल के बाद मई, जून, जुलाई, यानी कि जुलाई का भी, यानी जो दिन एक जनवरी को होगा वही एक अप्रैल को होगा, वही एक जुलाई को होगा, यानी हमारा आंसर होगा अप्रैल और जुलाई जिस विकल्प में होगा। तो यानी कि जनवरी, जनवरी भी है तो जनवरी, अप्रैल और जुलाई, चूंकि जनवरी तो प्रश्न में कहा है तो जनवरी आएगा ही। हमारा आंसर हो गया डी। अगला प्रश्न देखते हैं ताकि आपको बातें अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। किसी अधिवर्ष में, तो लीप वर्ष कहिए या अधिवर्ष कहिए, बात एक ही है। फरवरी का प्रथम दिन किस दिन के प्रथम दिन के समान होगा? तो फिर से वही कोड हम लोग जीरो तीन तीन और लास्ट में जीरो तीन पांच, बीच में छह एक चार छह दो पांच। लेकिन चूंकि लीप वर्ष की बात है तो जीरो की जगह पे हम लोग ये घटा के छह लिखेंगे, तीन की जगह पे दो लिखेंगे, बाकी ये जो कोड है सब समान होगा। और ये क्रमशः जनवरी से लेकर दिसंबर तक की बात है। तो फरवरी का प्रथम दिन यानी कि ये जनवरी और ये फरवरी, यानी कि फरवरी का कोड क्या है? तो समान कोड बराबर समान माह का प्रथम दिन। तो समान कोड यानी कि दो कोड जिसका जिसका होगा वो सब फरवरी के प्रथम दिन के समान होगा। तो दो इसका कोड है और किसी का नहीं है, यानी कि फरवरी का प्रथम दिन वही होगा जो फरवरी से चेक कर लेते हैं, जैसे ये जनवरी है, फरवरी, फरवरी के बाद मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, यानी कि जो दिन एक फरवरी को होगा वही दिन एक अगस्त को होगा, यानी कि अगस्त के समान होगा। हमारा आंसर हो जाता है डी। एक और प्रश्न देखकर हम लोग लगाकर पक्का करते हैं जानकारी को। किसी अधिवर्ष में, यानी फिर अधिवर्ष की बात है, मार्च का प्रथम दिन किस माह के प्रथम दिन के समान होगा? तो फिर से कोड लिखते हैं हम लोग जीरो तीन तीन छह एक चार छह दो पांच जीरो तीन पांच। जीरो की जगह पे आप समझ जाएंगे लीप वर्ष है तो छह कर लेंगे, तीन की जगह पे दो कर लेंगे। किसका पूछा है? मार्च का। तो जनवरी, देखिए जनवरी, फरवरी और ये है आपका मार्च, तो इसको आप टिक कर लिए तीन, यानी कि ये मार्च का कोड है। तो मार्च का प्रथम दिन किसके समान होगा? तो जिसका कोड तीन होगा उसी के समान होगा, पीछे नहीं है, एक दो दो तीन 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 यहां पर है, तो आपको पता ही चल गया ये दिसंबर है, तो ये क्या होगा?
नवंबर होगा, यानी मार्च का प्रथम दिन नवंबर के प्रथम दिन के समान होगा, यानी फरवरी इसमें गलत है, हमारा आंसर हो जाएगा ए, क्योंकि फरवरी का कोड तो दो है, तो दो और तीन अगर अलग अलग कोड है, यानी फरवरी का प्रथम दिन मार्च के प्रथम दिन के समान नहीं होगा लीप वर्ष में, यानी हमारा आंसर हो जाता है ए। दोस्तों अगर आपको कैलेंडर को विस्तार से समझना है, एक एक टॉपिक वाइज समझना है, तो इस पर मैंने एक ई बुक लिखा है जिसके माध्यम से आप कैलेंडर को बेहतरीन तरीके से समझ सकते हैं, और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, चाहे तो आप वहां से जाके इसे परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का आपको छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूपी पुलिस की तैयारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।